Class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है QuadraticEquations, इस चैप्टर की Exercise 4.3 के question number 8 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Exercise 4.3 का question number 8 सॉल्व करते हैं। A train travels 360 kilometre at a uniform speed. एक train है वो 360 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है uniform speed पे, मतलब कांस्टेंट स्पीड पर। If the speed had been 5 kilometre per hour more, it would have taken 1 hour less for the same journey. अगर जो train की स्पीड है ना वो 5 किलोमीटर पर आवर ज़्यादा होती तो train को जर्नी अपनी कंप्लीट करने में 1 आवर लेस लगता, मतलब एक घंटा कम लगता अगर उसकी स्पीड 5 किलोमीटर पर आवर ज़्यादा होती। Find the speed of the train. हमने train की जो एग्जैक्ट स्पीड है ना वो कैलकुलेट करनी है। क्वेश्चन क्लियर हो गया। एक train है, कितना डिस्टेंस वो कवर करती है? 360 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है कांस्टेंट स्पीड पर। फिर आपको कंडीशन ये दे रखी है, अगर स्पीड 5 किलोमीटर पर आवर ज्यादा होती तो टाइम 1 आवर लेस हो जाता, तो टाइम उसे एक घंटा कम लगता उतने ही डिस्टेंस को कवर करने के लिए। और हमने train की स्पीड कैलकुलेट करनी है। क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब आते हैं सॉल्यूशन के ऊपर। Train की स्पीड कितनी है हमें क्या पता, तो हम train की स्पीड को x मान लेंगे। तो आप लिखोगे let speed of the train be x kilometre per hour. Train की जो स्पीड है उसे हमने x मान लिया। And time taken to cover 360 kilometre be y hours. और train को पूरी जर्नी कंप्लीट करने में कितना टाइम लगता है वो भी हमें पता नहीं था, तो टाइम को हमने y मान लिया। आपको सिर्फ डिस्टेंस दे रखा था कि डिस्टेंस 360 है, 360 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करने में टाइम कितना लगता है वो हमने y मान लिया। अब हमें ये तो पता है ना कि distance is equal to speed into time. Distance is equal to speed into time. Distance आपको दे रखा है 360, तो डिस्टेंस की जगह पे 360 आएगा। Train की स्पीड हमने x मानी है और टाइम कितना लगता है वो हमने y माना हुआ है, तो 360 is equal to x into y. This is equation number 1। इतना क्लियर हुआ। क्वेश्चन के सेकंड लाइन के अंदर ये जो कंडीशन दे रखी है ना, यहां से हम एक और इक्वेशन बना सकते हैं। देखो डिस्टेंस तो उतना ही रहेगा, डिस्टेंस 360 था 360 ही रहेगा, लेकिन क्वेश्चन में लिखा हुआ था ना कि स्पीड अगर 5 किलोमीटर पर आवर ज्यादा हो, तो देखो स्पीड हमने 5 से इंक्रीज कर दी है। स्पीड अगर 5 किलोमीटर पर आवर ज्यादा हो तो टाइम 1 आवर लेस हो जाता है, मतलब टाइम में से 1 माइनस करना पड़ेगा। स्पीड इंक्रीज करोगे तो टाइम ऑटोमेटिकली डिक्रीज ही होगा।
स्पीड अगर इंक्रीज कर ले तो टाइम कम लगता है ना जर्नी कंप्लीट करने में। और स्पीड कितनी इंक्रीज करनी है, क्वेश्चन में साफ साफ लिखा हुआ है 5 किलोमीटर पर आवर मोर, तो स्पीड के अंदर हमने 5 प्लस कर दिया। <clears throat> टाइम कितना डिक्रीज करना है वो भी क्वेश्चन में क्लियरली दे रखा है, 1 आवर लेस टाइम में से 1 आवर आपने सब्ट्रैक्ट करना है, तो y में से 1 माइनस कर दिया। क्लियर हो गया। तो ये हमारी दूसरी इक्वेशन बन गई है। अब इन दोनों इक्वेशंस को कंबाइन करके पहले हमें Quadratic Equation बनानी पड़ेगी। चलो आगे चलते हैं, आगे जाके सॉल्व करते हैं। हमने ये वाली दोनों इक्वेशंस बना ली थी। ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी, ये सेकंड इक्वेशन थी। अब जो सेकंड इक्वेशन है ना, इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं। ये थ्री सिक्स की का थ्री सिक्स सिक्स की एज इट इज रहेगा। पहले x से आपने दोनों को मल्टीप्लाई करना है, फिर 5 से दोनों को मल्टीप्लाई करना है, ब्रैकेट्स ओपन करनी है, अब यहां तक पहुंच जाओगे। अब इस इक्वेशन में ध्यान से देखो, दो वेरिएबल्स हैं, x भी है और y भी है। देखो यहाँ पे x आ रहा है, यहाँ पे y आ रहा है। इक्वेशन के अंदर दो वेरिएबल नहीं होने चाहिए, इक्वेशन में से एक वेरिएबल को हटाना पड़ेगा। तो हम इस इक्वेशन को यूज करेंगे वेरिएबल को रिमूव करने के लिए। ये देखो x y is equal to three six की है ना, ये थ्री सिक्स की का थ्री सिक्स की एज इट इज। यहाँ पर एक्स वाई की जगह पे आप थ्री सिक्स की पुट कर दो by using equation number 1। X y is equal to three six की है ना, तो ये एक्स वाई की जगह पे थ्री सिक्स की पुट कर दिया। माइनस एक्स का माइनस एक्स एज इट इज, ये 5 का 5 एज इट इज। अब यहां से भी y को हटाना है तो इक्वेशन नंबर 1 में, में से y की वैल्यू निकाल लो। देखो यहां से y की वैल्यू आएगी थ्री सिक्स की अपॉन एक्स। ये x y के साथ मल्टीप्लीकेशन में है ना, उस तरफ जाएगा तो डिवीजन में आ जाएगा। तो इक्वेशन नंबर 1 से y की वैल्यू आती है थ्री सिक्स की अपॉन एक्स, तो y की जगह पे y की वैल्यू पुट कर दी है थ्री सिक्स की अपॉन एक्स। ये माइनस फाइव का माइनस फाइव एज इट इज। ये वाला स्टेप आपको समझ में आ गया। दो जगह पे वैल्यू पुट की है, एक तो एक्स वाई की जगह पे थ्री सिक्स की लिखा है और यहाँ पे ये y की जगह पे y की वैल्यू पुट किया है। दोनों बार हमने इक्वेशन नंबर 1 को यूज किया है। ये x y is equal to three six की है ना, तो एक्स वाई की जगह पे थ्री सिक्स की पुट किया और यहां से ही y की वैल्यू निकालो, वो आएगी थ्री सिक्स की अपॉन एक्स, तो y की जगह पे थ्री सिक्स की अपॉन एक्स पुट किया है। अब देखो, अब यहाँ पे सिर्फ x ही है, जो वेरिएबल है वो सिर्फ x ही है, दो वेरिएबल्स में से एक वेरिएबल तो हट चुका है। इतना क्लियर हो गया, <clears throat> यहां तक पहुंच गए। अगले स्टेप पे आते हैं। ये थ्री सिक्स के से आप थ्री सिक्स के कैंसिल आउट कर दो, तो यहाँ पे सिर्फ जीरो बचेगा। ये माइनस एक्स का minus x as it is, three six की को 5 से मल्टीप्लाई करना है, न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होगा, मल्टीप्लाई करके 1800 आता है। ये वाला एक्स डिनोमिनेटर में या डिनोमिनेटर में ही रहेगा।
और ये माइनस फाइव का minus five as it is. अगले स्टेप में एलसीएम ले रहे हैं, ये एक्स यहाँ पे है ना, इससे और इससे मल्टीप्लाई कर देना है बस। यहाँ पे बनेगा माइनस एक्स स्क्वायर, ये एटीन हंड्रेड का एटीन हंड्रेड एज इट इज, और यहाँ पे ये माइनस फाइव एक्स बन जाएगा। आई होप आप एलसीएम ले लोगे, पहले भी बहुत बार बताया हुआ है कि एलसीएम कैसे लेते होते हैं। अब ये वाला एक्स उस तरफ भेजो, ये वाला एक्स इधर जीरो से मल्टीप्लाई होकर जीरो ही हो जाएगा। Anything multiply by zero is equal to zero, तो सिर्फ ये रह जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर का माइनस एक्स स्क्वायर, एटीन हंड्रेड का एटीन हंड्रेड, और ये माइनस फाइव एक्स का माइनस फाइव एक्स। ये जो पहले वाली टर्म है ना, एक्स स्क्वायर वाली टर्म, वो नेगेटिव नहीं होनी चाहिए। तो इस पूरी इक्वेशन को ना माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो इन सबका साइन चेंज हो जाएगा। ये minus x square plus x square बन जाएगा, ये माइनस का फाइव एक्स प्लस का फाइव एक्स बन जाएगा, और ये प्लस एटीन हंड्रेड था, ये माइनस एटीन हंड्रेड हो जाएगा। और आपने ध्यान दिया, हमने स्टैंडर्ड फॉर्म में भी लिख दिया, पहले स्क्वायर वाले टर्म को लिखा, फिर एक्स वाले टर्म को लिखा, लास्ट में फिर कांस्टेंट टर्म को लिखा। आप भी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा करो। तो ये हमारी QuadraticEquations बन गई है। अब इस QuadraticEquations को आगे सॉल्व करना है। QuadraticEquations को सॉल्व करने के लिए ना हम वही क्वाड्रेटिक फार्मूला वाले टेक्निक को यूज करेंगे। ये हमारी इक्वेशन बन गई थी। सबसे पहले आपने ए, बी और सी तीनों की वैल्यूज को लिस्ट करना होता है। जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है, जो एक्स स्क्वायर के आगे नंबर लिखा होता है, वो ए की वैल्यू होती है। यहाँ पे एक्स स्क्वायर के आगे कोई भी नहीं है, जिसका कोई नहीं होता उसका वन होता है, तो ए की वैल्यू वन है। एक्स का जो कोफिशिएंट है वो बी की वैल्यू होती है, तो बी की वैल्यू फाइव है। और ये वाली जो कांस्टेंट टर्म है ये सी की वैल्यू होती है, तो सी की वैल्यू माइनस एटीन हंड्रेड है। ए बी सी की वैल्यूज लिख दी। उसके बाद आपने डिस्क्रिमिनेंट निकालना है। डिस्क्रिमिनेंट को डी से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है b square minus four a c. तो ये d is equal to b square minus four a c वो लिखोगे। बी की वैल्यू फाइव पुट करनी है, ए की जगह पे वन और सी की जगह पे माइनस एटीन हंड्रेड। ये बी, ए और सी की ये वाली रिस्पेक्टिव वैल्यूज आपने पुट कर देनी है। फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव और इनको मल्टीप्लाई करके सेवेंटी टू हंड्रेड आता है। ऐड करके ये सेवन टू टू फाइव बन जाता है। डी की वैल्यू आ गई है। डी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है ना, तो इसका मतलब इस QuadraticEquation के रियल रूट्स हैं। जब एक बार आपके पास डी की वैल्यू आ गई, उसके बाद आपने फिर क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को यूज करना है। X is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला आपको अच्छे से याद होना चाहिए। X is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. अब वैल्यूज पुट करते हैं। ये माइनस का माइनस, बी की वैल्यू फाइव है, ये देखो बी की वैल्यू फाइव है, और ये b square minus four a c की value, b square minus four a c की वैल्यू आपने कैलकुलेट की हुई है सेवन टू टू फाइव, तो ये seven two two five put कर दिया, और ए की वैल्यू वन है तो ए की जगह पे वन पुट किया। ये माइनस फाइव का minus five as it is, ये सेवन टू टू फाइव का जो स्क्वायर रूट है वो एट्टी फाइव के इक्वल होता है।
कैसे कैलकुलेट किया ये भी आप देख लो। जब भी लास्ट में फाइव हो ना तो उसका स्क्वायर कैलकुलेट करना बहुत आसान होता है। लास्ट में अगर फाइव है तो इधर लास्ट के जो दो डिजिट्स हैं वो तो ट्वेंटी फाइव ही होंगे, और जो पहले वाला नंबर होता है ना, पहले वाला नंबर एट है और काउंटिंग के अंदर एट के बाद नाइन आता है ना, तो एट को नाइन से मल्टीप्लाई करना है। एट मल्टीप्लाई बाय नाइन वो होता है सेवेंटी टू, तो पहले दो डिजिट सेवेंटी टू होंगे और लास्ट वाले दो डिजिट्स ट्वेंटी फाइव होंगे, तो एट्टी फाइव का स्क्वायर होता है सेवन टू टू फाइव। जब भी लास्ट में स्क्वायर होता है ना तो इस तरह से कैलकुलेट हो सकता होता है। इसी को रिवर्स डायरेक्शन में यूज करके आप डायरेक्टली बता सकते हो कि एट्टी फाइव का स्क्वायर रूट है। ये देखो लास्ट में ट्वेंटी फाइव है ना, तो लास्ट में फाइव ही आएगा, और सेवेंटी टू आपको पता है एट मल्टीप्लाई बाय नाइन होता है, तो जो छोटे वाला नंबर होता है वो आगे लिखना होता है, वो एट होगा। तो इसका स्क्वायर रूट एट्टी फाइव है। आप डायरेक्टली ओरली बता सकते हो, प्राइम फैक्टराइजेशन या स्क्वायर रूट निकालना नहीं पड़ेगा। दोबारा देख लो एक बार, जब भी लास्ट में फाइव होता है ना तो स्क्वायर ऐसे कैलकुलेट करते हैं। अगर लास्ट में फाइव है तो इधर आखिर के जो दो डिजिट्स हैं वो तो ट्वेंटी फाइव ही होंगे, और जो पहले वाला डिजिट होता है ना, जैसे यहाँ पे एट है तो एट को काउंटिंग के अंदर एट के बाद नाइन आता है ना नेक्स्ट नंबर, उससे मल्टीप्लाई करना होता है। Eight multiply by nine is equal to seventy two, तो आगे वाले दो डिजिट सेवेंटी टू होंगे और पीछे वाले जो दो, दो डिजिट्स हैं वो ट्वेंटी फाइव ही होंगे। तो एट्टी फाइव का स्क्वायर होता है सेवन टू टू फाइव। इसी को रिवर्स डायरेक्शन में यूज करके आप डायरेक्टली बता सकते हो कि एट्टी फाइव आने वाला है। यहाँ तक पहुंच गए। उसके बाद दो केसेस बनाने होंगे, एक बार आपने पॉजिटिव साइन लेना है और एक बार नेगेटिव साइन लेना है। तो केस वन के अंदर पहले पॉजिटिव साइन लेते हैं, बनेगा minus five plus eighty five upon two, minus five plus eighty five upon two. Eighty five में से फाइव सब्ट्रैक्ट करो एट्टी रह जाएगा, एट्टी को टू से डिवाइड करो तो फोर्टी आएगा, तो एक्स की वैल्यू फोर्टी आ रही है। यहाँ तक क्लियर हो गया। नेक्स्ट पेज पे आते हैं इसके आगे। एक्स की वैल्यू फोर्टी आई है ना, तो इसका मतलब है ट्रेन की जो स्पीड है वो फोर्टी किलोमीटर पर आ रहा है। टाइम वैसे पूछा नहीं गया इस क्वेश्चन में, टाइम अगर आपने निकालना हो तो बड़ी आसानी से निकल जाएगा। टाइम को हमने y से रिप्रेजेंट किया हुआ है और y ये था ना थ्री सिक्स की अपॉन एक्स, एक्स की जगह पे वाला फोर्टी पुट करो, ये डिवाइड करके नाइन आ जाता है, तो टाइम नाइन आवर्स है। अगर पूछा जाए तो टाइम भी आप इतनी आसानी से निकाल सकते हो। केस टू पे आते हैं। <clears throat> ये देखो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला को यूज करके आप यहां तक पहुंच गए थे। एक बार प्लस का साइन लेना होता है, केस वन के अंदर प्लस का साइन लिया था, केस टू के अंदर माइनस का साइन भी तो लेना है, इसलिए अगले स्टेप में ये यहाँ पे आप केस टू के अंदर माइनस का साइन ले रहे हैं, minus five minus eighty five upon two, इसको सिंप्लीफाई करके माइनस फोर्टी फाइव आ रहा है। इस वाली वैल्यू को रिजेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि जो स्पीड है वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। The speed of the train can never be negative, इसलिए इस वाली वैल्यू को रिजेक्ट कर रहे हैं। तो ये जो आई थी ना फोर्टी, यही हमारा आंसर है। ट्रेन की स्पीड है forty kilometre per hour, this is the answer.